आवाज़ की दुनिया के चाहने वाले सभी साथियों का स्टडी विद फौजी फैमिली में एक बार फिर से मैं आर के नायक हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं साथियों आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण टॉपिक होता है उस पर हम चर्चा करते हैं और एग्जाम की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण टॉपिक होते हैं उनसे क्वेश्चन आपसे किसी भी एग्जाम में कभी भी और किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। इसलिए दोस्तों इस प्रकार के जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक होते हैं उनको आप ज़रूर पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। और स्टडी विद फौजी फैमिली यूट्यूब चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार है तो दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर आपको पसंद आता है तब। तो आज दोस्तों हम जानकारी लेने वाले हैं DRDO के जो सिंधु नेत्र सर्विलांस सैटेलाइट की अंतरिक्ष में तैनाती, इससे संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। अब दोस्तों DRDO से संबंधित अगर एग्जाम से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। और ये जो दोस्तों सिंधु नेत्र सर्विलांस सैटेलाइट है इसका क्या महत्व रहेगा भारत के लिए और ये अंतरिक्ष में किस प्रकार की निगरानी करेगा या फिर इसको तैनात करने के लिए भारत को क्या फायदा होगा, तो वो जानकारी लेंगे दोस्तों। ये DRDO से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर ISRO से संबंधित, मतलब किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाए आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। तो भारत ने दोस्तों आप देखेंगे सबसे पहले तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जिसका नाम है दोस्तों ISRO, तो ISRO ने दोस्तों 28 फरवरी 2021 को हिंद महासागर में, अब दोस्तों जो हिंद महासागर है नीचे वाला भाग, जैसा कि दोस्तों आप इस मैप में देख पा रहे हो, यह है प्यारा भारत और इसके नीचे वाला जो ये भाग है हिंद महासागर, इसी की हम चर्चा कर रहे हैं। और दोस्तों मैं आशा करता हूं आप इसी प्रकार से मैप का, एटलस का इस्तेमाल कर रहे होंगे। और इससे पहले दोस्तों एक वीडियो बना रखा है मैंने मैप से संबंधित, यानी दोस्तों भारत का जो मैप है कब कब बदला गया और उससे संबंधित दोस्तों आपको जानकारी मिलेगी, प्ले लिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे हिंद महासागर का जो क्षेत्र है उसमें सैन्य और दोस्तों मर्चेंट नेवी के जहाज़ों की गतिविधियों की निगरानी के लिए DRDO द्वारा क्या किया गया दोस्तों, विकसित एक महत्वपूर्ण उपग्रह जिसका नाम क्या है दोस्तों, ये आपका सिंधु नेत्र, इसका क्या किया गया दोस्तों, प्रक्षेपित किया गया है। तो ये दोस्तों वहां पर रहने से फायदा क्या होगा, जैसे मान लो दोस्तों दुकान में सीसीटीवी कैमरा लगा है चारों तरफ से, आप कोई भी सामान उठाएंगे तो आपका क्या है, जो भी आप हरकत वहां पर करेंगे वो कैमरे के अंदर रिकॉर्ड हो जाएगी। तो उसी प्रकार दोस्तों ये काम करने वाला है।
और ये जो हिंद महासागर है, यहाँ पर दोस्तों जो भी गतिविधियां होगी उन पर ये नज़र रखेगा। और ये नज़र रखने के साथ ही दोस्तों ये सूचनाएं किसको देगा, क्या करेगा, वो भी जानकारी हम लेने वाले हैं। तो इस सैटेलाइट के स्थापित होने से क्या होगा दोस्तों, हिंद महासागर का जो क्षेत्र है उस क्षेत्र में जो सैन्य युद्धपोत और मर्चेंट शिपिंग जो है, इन दोनों की गतिविधियों पर निगरानी के साथ साथ दोस्तों देश की निगरानी करने की जो क्षमताएं हैं उनमें दोस्तों क्या होगा, मदद मिलेगी या फिर दोस्तों उससे ज़्यादा फायदा होगा। कभी-कभी दोस्तों ऐसा होता है, जैसे मान लो दोस्तों जो भी आतंकवादी आते हैं यहाँ पर आकर के कहीं बम फोड़ के चले जाते हैं या किसी भी प्रकार की अप्रिय घटना को अंजाम देकर चले जाते हैं, तो वो क्या करते हैं दोस्तों, इन रास्तों का इस्तेमाल करते हैं, समुद्री मार्ग से आते हैं। और इससे पहले भी दोस्तों आपने देखा होगा भारत में लूटने के लिए जो लुटेरे आए थे भारत आज़ाद होने से पहले, वो भी किस मार्ग से आए थे, समुद्री मार्ग से आए थे। और दोस्तों आपको पता है जो ताज होटल या फिर मुंबई का जितने भी दोस्तों इस प्रकार के जो हमले वगैरह हुए हैं उनमें ज़्यादातर दोस्तों उन्हीं रास्तों का इस्तेमाल करते हैं जो आतंकवादी वगैरह आते हैं। तो उन पर दोस्तों अब नकेल कसी जा सकती है और जा सकेगी इस तरह की निगरानी के माध्यम से। उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले दोस्तों ये जो उपग्रह है तो इसको क्या किया गया दोस्तों, ISRO के PSLV। अब दोस्तों ये है PSLV, फुल फॉर्म भी अगर आपसे पूछी जाती है तब दोस्तों इसका आप फुल फॉर्म का अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो गलत नहीं होना चाहिए। ये दोस्तों PSLV C51 के द्वारा यहाँ पर लॉन्च किया गया है। और ये दोस्तों एक ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान C51 और इससे संबंधित दोस्तों उपयोग करके इसको क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है। तो ये है दोस्तों आपका पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो इससे संबंधित दोस्तों अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए किसी भी प्रकार से तो गलत नहीं होना चाहिए भाई, तो एग्जाम में अच्छे से तैयारी करते रहिए। अब दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं, ये है आपका सिंधु नेत्र को क्या किया गया है दोस्तों, बेंगलुरु स्थित। अब बेंगलुरु स्थित दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये है आपका बेंगलोर। बेंगलोर के अंदर स्थित क्या है दोस्तों, एक विश्वविद्यालय है जो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हो PES यूनिवर्सिटी। तो ये दोस्तों इस विश्वविद्यालय के जो छात्र है इनके द्वारा विकसित किया गया है, नंबर एक बात। उसके बाद में दोस्तों इसे रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन DRDO, full form comment box में लिखिए, और इसकी स्थापना कब की गई ये भी कमेंट बॉक्स में आप लिखिए ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो जाए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे कि रिसर्च सेंटर द्वारा दोस्तों 2.2 करोड़ रुपए का ठेका दिया गया था इनको। और उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे DRDO द्वारा यह परियोजना उपग्रह इमेजिंग के माध्यम से संदिग्ध जितने भी जहाज है उनकी पहचान करेगा। इमेजिंग के मतलब समझ गए दोस्तों आप, जो ये वहाँ से क्या करेगा, अपनी छाया चित्र या फिर फोटो लेगा, इमेज लेगा और उसके द्वारा दोस्तों इसकी ये निगरानी रखेगा। उसके बाद में दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर तो ये है आपका DRDO का सिंधु नेत्री सैटेलाइट भारतीय समुद्री क्षेत्र में आने वाले हर तरह के मालवाहक युद्धपोत व्यापारिक जहाज को ऑटोमेटिक पहचान कर लेगा। यानी दोस्तों जैसे ही भारतीय सीमा में प्रवेश करेगा, समुद्री सीमा में, चाहे वो मालवाहक हो या फिर किसी भी प्रकार का युद्धपोत हो। अब दोस्तों कभी-कभी चाइना क्या करता है, आपको पता है दोस्तों, यहाँ पर है ये चाइना की स्थिति और ये दोस्तों जो दक्षिण चीन सागर है, यहाँ पर दोस्तों वो अपनी पनडुब्बियाँ भेजता रहता है और इससे क्या होता है दोस्तों, दूसरे राष्ट्र की सुरक्षा को क्या हो सकता है, खतरा हो सकता है आने वाले समय में। इसलिए दोस्तों इस प्रकार के ये जो सैटेलाइट है ये इनकी निगरानी करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था और ये महत्वपूर्ण भी है। उसके बाद में दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर इस जो सैटेलाइट है इसकी मदद से 4000 kilometre line of actual control पर भी नज़र रखी जा सकती है। तो ये दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से। ये है दोस्तों के सिवान। अब दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि ISRO के चेयरमैन कौन है, अध्यक्ष कौन है और उसके बाद ISRO की स्थापना कब की गई थी। तो ये दोस्तों इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है। आशा करता हूं दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लग रही होगी। अब दोस्तों चलते चलते आप एक चीज़ और बता दीजिए कि ये जो ISRO है इसका मुख्यालय कहाँ पर है, किस राज्य में दोस्तों ये श्री हरिकोटा है। तो ये सारी जानकारी अगर आप दोस्तों लिखेंगे कमेंट बॉक्स में तो आपका रिवीजन हो जाएगा, एग्जाम में कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अब चलते हैं दोस्तों, इस सैटेलाइट ने क्या किया दोस्तों, 28 फरवरी को जब लॉन्चिंग किया गया था इसके बाद से ग्राउंड से अपना संपर्क बना लिया। अब दोस्तों संपर्क बना लिया, इसका मतलब है जैसे मान लो दोस्तों यहाँ पर कहीं भी सीसीटीवी कैमरा अगर लगा दिया जाए और उसका कनेक्शन अगर जहां हम करना चाह रहे हैं वहां पर हो जाए और वो अपनी जो भी जिस काम के लिए उसको रखा गया है अगर वो अपना काम सही तरीके से करने लग जाए तो इसका मतलब है वो सफलतापूर्वक अपना काम कर रहा है। तो अब दोस्तों जैसे ही ये काम शुरू कर दिया, इसका मतलब है अब भारत की सुरक्षा की दृष्टि से देखा जाए तो ये जो सिंधु नेत्री सैटेलाइट है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब दोस्तों इससे और क्या-क्या मदद मिलेगी, इससे मदद ये मिलेगी दोस्तों भारतीय सेनाएं जो लद्दाख समेत चीन से लगी हुई सीमा और पाकिस्तान की सीमा पर भी नजर रखेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपने देखा तो ये जो मैप है इसके अंदर आप देखेंगे ऊपर वाला जो हिस्सा है कश्मीर वाला, इसके अंदर दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, चलो इसमें दिखा देता हूँ आपको। तो ये वाला जो भाग है इसके अंदर दोस्तों कभी इधर से चाइना और कभी इधर से पाकिस्तान, मतलब इस तरह से भारत की सीमा में घुसने का जो प्रयास कर रहे हैं उनको अब दोस्तों यहाँ पर अगर इस सैटेलाइट के द्वारा देखा जाएगा तो यहाँ पर किसी भी प्रकार की गतिविधि को रोकने में ये मदद मिलेगी। तो ये दोस्तों इसलिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ISRO ने क्या किया दोस्तों, 28 फरवरी 2021 को P S L V C fifty one rocket से ब्राजील का एक है दोस्तों आपका यहाँ पर अमेजोनिया वन, इस सैटेलाइट के साथ में 18 अन्य सैटेलाइट भी अंतरिक्ष में भेजे हैं। इस लॉन्च की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इस साल की ये पहली सफल लॉन्चिंग है। तो ये दोस्तों ISRO के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और ISRO के साथ साथ दोस्तों हमारे लिए भी गर्व की बात है। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों मेरा ये काम आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।